एक बार क्या हुआ यम्राज धर्ती पर आए और यम्राज ने कहाता से यम्दूत नहीं कि जायो, उसमूर्थिकार का समय हो गया उसे ले करके आई यम्दूत आएं मुर्थिकार बड़ा होश्यार था बड़ा त्थिवान था। कि मूर्थी को देखके आप कहनी सकते थे कि असली है या नकली है एक बार इस मूर्थी कारण ने सोचा कि यार दिनिया से मुझे भी जाना पड़ेगा एक दिन नंबर आएगा किसी वकील ने सलाहे दे दी कि एक काम कर तुझे यदि अमराज यम दूद लेने आए तो थुड़ा सा धोका दे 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 ना मौत को मौत को धोका उले हाँ तो यम बांग जमालू में मूर्थी कार ने क्या किया वकील की सलाहे पर अपनी जैसे साथ पुतले बना लिये और एक दिन जब यम दूद लेने आए तो आठवी जगए खुद जाके खड़ा हो गया यम दूद ने देखा कि यार इसमें कौन है मौत कार ये आठों के आठों तो एक से लग रहे हैं एक सी डिजाइन एक सा कलर एक सा रंग एक सा रोप यम दूद ने थोड़ी देखा ल खाली हाथ आया गुली तुर मेरे धंदा बिगाड दिया जो भी जाता है खाली हाथ लोटके यम राज बहुत दिक्कत हो गई रंडूतों ने कहा यम राज ने कहा क्या दिक्कत हो गई अरे बुले किसको लेके आए किसका नंबर है अरे तुम्हें आखल नहीं है सब के तुक्तिकार को लेगा रहो, वहां तो आठ आठ खड़े हुए है, यमराज में का कुछ भी हो जाए, यम ब्रम ब्रहा जी कभी गलती नहीं किया करते हैं, कोई ना कोई कमी जरूर रखा करते हैं, अरे गोले मराज, वहां कोई कमी नहीं है, आठों के आठों बिल्कुल एक से कि दिखाई दे रहे हैं हमने एक घंटा देखा लेकिन समझ नहीं पाए कि असली मूरतिकार किसका नंबर है इदर आओ इधर आओ, एक मंत्र देता हूँ, बुले मंत्र, बुले हाँ, एक मंत्र देता हूँ, उन आठों के सामने एक मंत्र पढ़ना, जो असली होगा, बाहर निकल आएगा, ज्यादा समय नहीं लगेगा, इंसान कितनी भी चाला की कर ले, हम से ज्यादा चाला को, यम्दूत फिर आ है, फिर जाके मूर्ति के वाजिव में खड़ा हो गया, यम्दूतों ने कहा, वाज, क्या ब्रम्भा जी तुम्हारी कला है, गजब हो गया, एक से आठ आदमी, कितना सुन्दर ये पुतले बने हुए हैं, कितने सुन्दर लो खड़े हैं, वाहरे भग्वान, क्या तेरा च तेरी प्रतमा इतनी सुन्दर है, तु कितना, हम तो से देखना चाहते हैं, कि कौन ऐसा पुरुस है, जो एक साथ, एक सी इतनी सुन्दर रूप बना दिये हैं, इतना कही रहे थे यम्दू, कि एक मूर्ति में से आवाज आई, ये पुतले मैंने बनाए हैं, बात यम्दू तो उने का, चलो हमारा फैसला हो गया, बोले बात आओ गया, तुम्हारा नमबर खताम खेल, उसने का कि ये कैसे मुझे क्यों पकड़ रहे हो, बोले बात हम यही तो पता करना चाहे रहे थे, कि इसमें असली कौन है और नकली, है बुर्तिकार, तु सब कुछ भुला दिया तुने एंकार नहीं बुला पाया, और तेरे मुझे निकलाया, ये फुतले मैंने, बकरी जो मैं मैं करे, अपनी खाल किचाए, और मैंना जो मैंना कहे, दूद भात में तिखाए, ध्यान रखे, बिचार गये, मैंने छोड़ पाया मुर्तिकार, आदमी यदि मौत की ग्रप तुमें आता है, मैं के कारण आता है ध्यान रखे, मृत्यों का मतलब ये नहीं होता, कि सरीर छूट गया, तो हम मर गए, मैं तो कहता हूँ, जिस आदमी की यश्कीरती जिस शन मर जाती है, जीते जी आदमी जंती से मर जाया करता है, जिस समय आपकी प्रदिष्ठा मर गई जिस समय आपकी इज़त मर गई, जिस समय आपकी सम्मान मर गया, वह मृत्यों तो धंड से कमनी हुआ करता है, ध्यान रखे, मौत बो नहीं कि अम्राज उठा कर ले जाए, जिस समय हमारी ख्याती मर जाती है, समझना आदमी उसी जन मृत्यों को प्रदा, फिर तो वो जीना जीना नहीं है, वो तो जिन्दगी को ढटोना हुआ करता है, ध्यान रखे, मानिवर, आपसे मेरा निवेधन है, एंकार से बचने का प्रयास करिए, कुछ बच्चे खेल रहे थे, मैं चट्पे खड़ा था, कुछ बच्चे खेल रहे थे, फुटवाल खेल रहे थे, फुट फुटवाल, वहां क्या होता है, उसे लात पड़ती, जहां जाए, वहीं किक मारी जाती है, कोई भी हाँ से नहीं उठाता है, जहां गई, वहीं लात परी, फुटवाल ने मुझसे कहा महराज, मेरी जिन्दगी कैसी जिन्दगी है, जहां जाओ, वहीं लात पड़ती है, ब जिसे जिएंगे बताईए लाज क्यों मारी जाती है विटवाल खेली है कभी जिए कि माराज़ मुझे हर ना बॉली वाल नहीं फुटवल जो पैरों से प्टती है 93 जमिलय पेटा वहां जाँ उसा जाली महराज में इतनी पिट्टी कॉए हुँ जो देखो बुझे लात मार देता है यहां रखिए अंदर का cherry की हवा भर जाती है वो जिसके अंदर हवा होती है वो हर जगह लात काती है एक कामकार वोले क्या मैंने का हवा निकाल देगी कोई भी तुझे लात मारने को तैयार है जब तक हवा भरी है तब तक ही लात पड़ेगी हवा निकली एए इनसान बात फुटवाल की नहीं बात तो हमारी जिन्दगी की है जब तक है इंकार की हवा भरी है घर में भी लात पड़ेंगी समाज में भी लात पड़ेगी जहां चला जाएगा एंकारी रिखती वहां उसे लात पड़ने के अलाबा कुछ होने बाला लो के दे मिरा अपमान तो होगा ही होगा ध्यान रखिए अरे सम्मान की हवा निकाल दे अपमान होना अपने आप बंद बता जिस पुटवाल की हवा निकल गई उसे कोई लात मारता है बोले लात मारते है क्या जिसे लात पड़ रही थी जब हवा भरी थी हवा निकल जाए तो लोग लात से नहीं उस निकली हवा की फुटवाल को आदमी हाथ में उठा लिया करता है ध्यान रखिए जो व्यक्ति हिंकार छोड़ देता है इंसान तो क्या भगवान उसे हाथों पे उठा लिया करते हैं अज मार्दो धर्म है मार्दो धर्म यह कह रहा है अकरो मत इक बार क्या हुआ गोड़ी और जिस पे वो करते हैं क्या होता है बेलन से तो यूं होते हैं उसके नीचे चकला चकला यह बेलना भार है चकला समझगे चकला बेलन भी बेलन तो जादा समझते हो यह उप्यों जल्दी होता है एक महला ने बेक महला से बाजिवाली की महला बेलन मांगने आई बेलन देना बेहन अपना बेलन देडे उसने का क्यों बोले पती आ रहे है उसने का जल्दी लोटाना बोले क्यों बोले मेरे बेली बेला चोटी सी होती है उसको जब.. मादू मैं.. पैर रोटी मधा वो यह उसको जब Emir ना तो रोटी बड़ी हो जाती है और जैसे ही रोटी बड़ी हुई रोटी ने कहा ए चकले भाई वो चकले तकले और वो बेलन बोले क्या बोले मुझे दे तू उतना का उतनाई है मैं कितनी बड़ी हो गई तेरे हातों में खेली इतनी बड़ी हो गई चकले के बराबर हो गई बेलन ने कहा तो बड़ी हो गई तो इत्ती अपड़काई को रही है बड़ी तो हमारी वज़े से हुई अय बले बज़े कुछ भी हो मैं दुनिया में सबसे बड़ी हो गई बेलन ने कहा ए रोटी जादा मतकर ये जो तो बड़ी वणी है ना इसके कीमत चुकाना पड़ेगी बोले क्या कीमत चुकाना पड़ेगी बोले देख अब जैसे ही बड़ी हुई है ये महला तुझे हाथों में लेगी और लेने के बाद गरम गरम तवे पर डाल देगी अरे बोले डाल देगी तो मज़ा आ जाएगा बोले क्या मजा आएगा बोले मैं फूल के और बड़ी हो जाओंगी अब उसमें गैस भरेगी सिकेगी और ऐसा मूँ फूल गया जिसे महलाओं का फूल जाता है रोटी फूल रही बोले जादा मतकार तेरे जैसी कई रोटीयां मैंने देखी असंख्यात रोटी मेरे जीवन में आई बोले क्या हुआ बोले जब तू बड़ी बनती है तुझे तवे पे डाला जाता है तू और हिंकार में फूलती है जब हिंकार फूलता है तो तुझे मालूम है क्या होता है बोले एक नई मालूम क्या होगा बोले मालिम कर ले होगा ये तेरे तुकड़े तुकड़े करके ठाली में परूस दिया जाएगा ज्यादा अकरेगी तो तुकड़े तुकड़े हो जाएगे तेरे तुकड़े हो जाएगे और यदि किसी बुड़े की ठाली में चली गई तो तुकड़े ही नहीं होगे तो ये डाल में मसल भी दिया जाएगा ध्यान रखिये